बस कल की ही तो बात है। हम साथ में खेलने गए थे। रोहित ने खूब मजे किए थे, क्योंकि आजकल भाग दौड़ वाली जिंदगी में खेलने का वक्त महीने दो महीने में एक ही बार तो मिलता है। और आज सुबह सुबह खबर आई कि कि वो नहीं रहे। आज सुबह जब वो टॉयलेट करने के लिए गए तब वो गिर गए और अचानक से उनकी साँसें रुक गईं। पता चला कि उनको हार्ट अटैक आया था। ये खबर सुनते ही मानो मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई हो। सवालों का एक पहाड़ मेरे आँखों के सामने आकर खड़ा हो गया हो और मुझे सबसे ज्यादा एक ही बात परेशान कर रही थी कि अभी उसकी उम्र ही क्या थी, केवल 26 वर्ष। DuniyaDari की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आंकड़े बताते हैं कि कम उम्र में हार्ट अटैक वाले मामले भारत में बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। पिछले 10 साल में दिल से जुड़ी बीमारियाँ लगभग दोगुनी हो गई हैं। डॉक्टरों ने पाया कि कोविड 19 के बाद हार्ट अटैक के मामलों में काफी उछाल आया है। आज से कुछ साल पहले दिल की बीमारी को बुजुर्गों के साथ जोड़कर देखा जाता था, पर कुछ ही सालों में ये अब कुछ और ही कहानियाँ बयां करते हैं। इंडियन health एसोसिएशन की रिसर्च कहती है कि 50% हार्ट अटैक 50 से भी कम उम्र के लोगों को आई हैं और 25% हार्ट अटैक 40 साल से भी कम उम्र वालों को आई है। पूरी दुनिया में जहाँ मरने वाले एक लाख लोगों में से 235 लोगों ने दिल से जुड़ी बीमारियों से अपनी जान गंवाई है, तो वहीं भारत में यह आंकड़ा एक लाख लोगों में दो सौ बहत्तर का है। पिछले कुछ दिनों में हमने कई जाने माने लोगों को हार्ट अटैक के चलते खोया है, जैसे राजू श्रीवास्तव, जो अट्ठावन साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गए। South Indian actor Puneeth Rajkumar, जिन्होंने हमें केवल 46 साल की उम्र में अलविदा कह दिया। गायक कृष्ण कुमार कुन्नथ, जो केके के नाम से प्रसिद्ध थे, वो तिरपन साल की उम्र में आखिरी सांस लेते हुए इस दुनिया से चले गए। सिद्धार्थ शुक्ला, जो मात्र 40 साल के थे, चले गए दुनिया को छोड़ के। लिस्ट काफी लंबी है, ये तो कुछ चार पाँच नाम हैं जिसे सुनकर हमारा दिल बैठ जाता है। 2004 में पद्मश्री पा चुके डॉक्टर एस सी मनचंदा के अनुसार भारत के युवाओं का दिल कमजोर हो रहा है और इसकी वजह है उनकी आज की जीवन शैली। एस सी मनचंदा अभी दिल्ली के नामी हॉस्पिटल श्री गंगाराम हॉस्पिटल में कार्यरत हैं और उससे पहले वो All India Institute of Medical Science New Delhi AIIMS में प्रोफेसर रह चुके हैं। उनके और अन्य कई डॉक्टरों के हिसाब से युवाओं में दिल की बीमारियाँ बढ़ने के कुछ मुख्य कारण हैं, जैसे खान-पान जैसे जंक फूड का अधिक सेवन करना, समय से खाना नहीं खाना, कंप्यूटर या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को लंबे समय तक इस्तेमाल करना, स्मोकिंग और शराब का सेवन करना, जीवन में व्यायाम और योग की कमी, हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज जैसी बीमारियाँ, विद्यार्थी जीवन और युवावस्था में ज्यादा तनाव लेना।
हमने कई बार सुना होगा कि 45 साल से नीचे वाली महिलाएं, उनमें दिल की बीमारियां नहीं होती हैं, जो काफी हद तक सही भी है, जिसके पीछे कारण है उनके सेक्स हार्मोन्स, जो उन्हें दिल की बीमारियों से बचाते हैं। पर कुछ सालों से महिलाओं में भी ये बीमारियां देखी जा रही हैं। डॉक्टर इसकी वजह लंबे समय तक गर्भ निरोधक पिल और स्मोकिंग का सेवन बता रहे हैं। डॉक्टरों के हिसाब से दिल की बीमारियों से बचने का सबसे उत्तम उपाय है योग। योग करने से मन शांत रहेगा, कोलेस्ट्रॉल में वृद्धि नहीं होती है, रक्त का बहाव सुचारू रूप से बना रहता है और कई सारी बीमारियों से बचता है। विदेशों में भी योग को काफी महत्व दिया गया है। वैसे तो योग की जननी हमारी भारत भूमि है, पर हमारे लोग इसके महत्व को कब जानेंगे जब विदेश के लोग कहेंगे। पर कुछ सालों से लोगों ने और हमारी गवर्नमेंट ने योग और योग से होने वाले फायदों का काफी प्रचार किया है। योग दिवस पहली बार 21 जून 2015 को मनाया गया था। इसकी नींव भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में योग से संबंधित एक प्रभावशाली भाषण के साथ रखी गई थी और उसी के बाद से 21 जून को इंटरनेशनल yoga डे घोषित कर दिया गया। और इसी के साथ ही साथ गवर्नमेंट को जंक फूड पे भी भारी से भारी टैक्स लगाना चाहिए, जैसे कि सिगरेट और तंबाकू पे। इससे कोई बड़ा बदलाव तो नहीं आएगा, पर लोगों में जागरूकता जरूर फैलाई जा सकती है। जानकारों के हिसाब से हम अपने जीवन शैली में बदलाव करके हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से बच सकते हैं, जो कि है तो बहुत आसान, लेकिन आदतों में बदलाव करना थोड़ा मुश्किल होता है। और यही थोड़ी सी मुश्किल अगर इंसान करने लग जाए तो हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारियों से बच जाएगा, खुद को बचाएगा और अपने परिवार को भी सुरक्षित रखेगा। उम्मीद है कि DuniyaDari की इस वीडियो में आपको खूब मजा आया होगा। इसे खूब शेयर कीजिए और कमेंट के जरिए बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।